नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे karela ka juice, जो कि डायबिटिक पेशेंट के लिए बहुत ही बढ़िया है और इसे ज़रूर कंज्यूम करना चाहिए। तो उसके लिए हमें लेने हैं करेला, एक टमाटर और एक छोटा सा खीरा। ये सिर्फ एक आदमी के लिए है, एक ग्लास बनेगा। तो सबसे पहले हम खीरा को छीलेंगे। वैसे तो सभी को पता है कि करेला कड़वा होता है, लोग खाने से आनाकानी करते हैं, पर यही करेला जो है ना, बहुत सारे बीमारी में, डायबिटिक बीमारी में, शुगर वाले लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद वाला चीज़ है और इसे ज़रूर लेना चाहिए, या तो सब्जी में या जूस के ही के साथ जूस बना करके। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है हमारे स्किन के लिए, हमारे आँखों के लिए। तो सबसे पहले तो खीरा को छील के कट कर लेंगे और करेला को भी अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे, धो लेंगे, इसमें कोई तरह का मिट्टी नहीं हो और उसका छिलका को हमें नहीं उतारना है। उसके दोनों एंड को कट करेंगे और इसे हम बारीक बारीक कट कर लेंगे। पर ये करेला में हमारा बीज जो है वो सख्त है, तो इसमें हमारा जूस बहुत कम निकलेगा। तो ये ऐसा छोटा चाहिए जिसमें हमारा बीज तैयार नहीं हो, इसमें जूस भी ज़्यादा निकलेगा करेले का। तो इसे हम कट कर लेंगे। और करेला हमें ज़्यादा नहीं लेना है, छोटा सा लेना है। और इसके कड़वाहट को कम करेगा हमारा टमाटर और खीरा। तो टमाटर को हम बारीक रफली इसे भी हम कट कर लेंगे। और इन तीनों चीज़ों को हमें मिक्सी में इसको अच्छी तरह इसका पेस्ट बना लेना है। तो मिक्सी जार में हम इस करेले को डालेंगे। सभी चीज़ों को हम डाल देंगे मिक्सी जार में। और इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए थोड़ा सा पुदीना का पत्ता को हम तोड़ के पाँच से छः डाल देंगे। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा थोड़ा। और पीसने के लिए अभी हमें थोड़ा सा पानी डालना है, दो चार बड़े चम्मच, जिससे कि हमारा बढ़िया फाइन पेस्ट बन जाए। और इसे हम स्ट्रेनर से छान लेंगे और चम्मच से दबाते हुए, ताकि इसमें जो भी इसका मोटा जो गूदा है वो भी छन के पानी में हमारा जूस में आ जाए और वो बहुत ही फ़ायदेमंद होगा।
तो इस तरह से हम इसका जूस को निकाल लेंगे, बिल्कुल इस तरह से। तो अब इस जूस में हम डालेंगे टेस्ट के लिए थोड़ा नमक, आधा छोटा चम्मच। अगर आपको ब्लड प्रेशर भी है तो आप नमक मत डालिएगा इसमें। और देखिए इस तरह से ग्लास में हम डाल देंगे अपना karela ka juice टमाटर और खीरा के साथ। और ऊपर से थोड़ा सा हम मिंट लीफ से इसे सर्व एक डेकोरेट कर लेंगे। और इसे हम खाली पेट रोज़ सुबह में, डायबिटिक पेशेंट खासकर उनके लिए बहुत बढ़िया है।
और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें।